Audio Jungle.
Good evening. Delhi की केजरीवाल सरकार ने दिल्ली वासियों के हित में एक बहुत बड़ा फैसला लिया है, एक नया प्रयोग जो बाकी प्रदेशों के लिए मॉडल बनेगा और दिल्ली वासियों के लिए एक नया तोहफा। तो आज के वीडियो में हम इसी बात पर बात करेंगे, क्या है ये नई योजना। लेकिन अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो एक बार इसे सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, ताकि ऐसे ही नई नई अपडेट्स, नई नई जानकारियां आपको लगातार मिलती रहें। और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर कर दीजिएगा ताकि सभी को इसकी जानकारी हो जाए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दिल्ली सरकार ने मंगलवार को एक बड़ा फैसला करते हुए घर घर राशन पहुंचाने की योजना का ऐलान किया है। मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल की अध्यक्षता में राज्य मंत्रिमंडल की बैठक में यह निर्णय लिया गया है। केजरीवाल ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए मीडिया को इसकी जानकारी देते हुए आज बताया कि मुख्यमंत्री घर घर राशन योजना शुरू करने का फैसला किया गया है। तो जानते हैं इस योजना के बारे में विस्तार से। आपको बता दें कि इस योजना के लागू होने पर दिल्ली वासियों के घर घर राशन पहुंचाया जाएगा। लोगों को राशन की दुकान पर जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। मुख्यमंत्री ने बताया कि लोगों को ये विकल्प दिया जाएगा, जो दुकान पर जाकर राशन लेना चाहे वो दुकान पर जाकर ले सकता है, और अगर घर पर डिलीवरी चाहते हैं तो घर पर राशन पहुंचाया जाएगा। उन्होंने बताया कि अगले छः से सात महीने में राशन की होम डिलीवरी शुरू की जाएगी और इसमें गेहूं के बजाय आटा दिया जाएगा। और जिस दिन दिल्ली में राशन की घर घर डिलीवरी शुरू होगी, उसी दिन केंद्र सरकार की one nation one ration card योजना भी लागू कर दी जाएगी। मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने बताया कि इस योजना के तहत अब लोगों को राशन की दुकान पर नहीं आना पड़ेगा, बल्कि राशन लोगों के घर पहुंचाया जाएगा। भारतीय खाद्य निगम के गोदाम से गेहूं उठाकर इसका आटा पिसवाया जाएगा और आटा, चावल और चीनी की पैकिंग करके इसका वितरण किया जाएगा और लोगों के घरों तक इसको पहुंचाया जाएगा। तो इस तरह से किसी को भी राशन के दुकान पर आने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी और सोशल डिस्टेंसिंग का पालन अपने आप हो जाएगा। तो ये थी लेटेस्ट अपडेट। वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक करके ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Okay, thank you.